अपनी कहानी का हीरो Puss in Boots सहर के गवर्नर के घर में हुरदंग मचा रहा होता है और अपनी तारीफों के गाने गा रहा होता है तभी वहाँ पर शहर का गवर्नर और उस घर का मालिक पहुँच जाता है और अपने घर की ऐसी हालत देखकर उसका पारा सातवे आसवान पर कोई उस खतरनाक और उस टाइम के most wanted criminal पुसिन बुट्स को कोई छूबी नहीं सकता फिर वहाँ पर सब लोग उन लोगों के बीच की लड़ाई का मजा लेने लगते हैं लेकिन इस बात से अंजान कि उनकी इन आवाजों से उस घर से थोड़ी दूर सोया एक सैतान उठ खड़ होता है और चल पड़ता है उस घर की तरफ वहाँ के लोग उस लड़ाई का मजा ले रहे होते हैं और तभी वो एक आखवाला भद्दा सा सैतान वहाँ पहुच जाता है और उस घर की चत उखाड फेंगता है फिर एक ही जपट्टे में कुछ लोगों को उठा कर अपनी पे गंटा उखाड कर उस पर हमला करता है पर अपना चालाख हीरो उसी के हतियार से उसे हरा देता है और ओडियंस फिर से उसे गाना गाने के लिए कहने लगती है वो जैसे ही गाना गाना शुरू करता है वही घंटा पूसीन बुट्स के उपर गिरता है रोस के नीचे दब कर म और फिर हमें PUSH INBOOTS एक होस्पिटल में आखे खोलता हुआ जीवित दिखाई देता है जहां उसे डाक्टर कुछ टेस्ट करने के लिए बोलता है पर PUSH INBOOTS उसे मना कर देता है ये कहकर कि वो एक दम फिट और बाहु बिल्ला दिख रहा है उसे किसी टेस्ट की कोई जरूर और तब डाक्टर पूचता है कि तुम कितनी बार मर चुके है PUSH INBOOTS तब PUSH INBOOTS गिंती करता है और तब उसे पता चलता है कि उसने आठ जिंदगियां मजाक मजाक में गवाँ दी तब डाक्टर उसे सला देता है कि उसे अब इस खतरनाक और हीरो गिरी वाली जिंदगी तब मुम्बती बुच जाती है अचानक से वहां के मोसम में हलचल होती है और PUSH INBOOTS को एक धीमी सीटी की ऐसी आवाद सुनाई देती है जो उसकी रूह तक पहुच रही थी PUSH हैरान से अपने दाई और देखता है तो पाता है कि एक काले रंग का लबादा उड़े एक भेडिया बैठा है PUSH उसे देखकर हैरान होता है और वो PUSH के कपड़ों की तारीफ करता है जिसे सुनकर पता नहीं क्यों PUSH थोड़ा एस हैज हो जाता है फिर वो भेडिया P PUSH के वोंटिड का और PUSH को उस पर डेड़ वर्ड के उपर साइन करने को बोलता है PUSH उस पर हंसते हुए कहता है PUSH मोत से नहीं डरता किराय के गुंडे PUSH के इतना कहते ही माहुल गरम हो जाता है और भेडिया कहता है कि आज तक उस से कोई नहीं बचा है तो ये सुनकर PUSH उसका गमन तोड़ने के लिए तयार हो जाता है पर इससे पहले कि PUSH कोई एक्शन करता भेडिये के एक तेजवार से उसकी तलवार दूर जा गिरती है पर PUSH कहा रुकने वाला था वो अपनी तलवार उठाता है और जा बिढ़ता है दुबारा से उस भेडिये से पू पूस उड़ जाते हैं उसकी सांसे उखड़ने लगती है और धीरे धीरे उसके रोंगते खड़े होने लगते हैं अब PUSH को पता चलता है कि असल में डर होता क्या है पूस को डरते देख भेडिया खुस होता है और पूरे जोर से उस पर तूट पड़ता है भेडिये का रो भाग निकलता है दर के मारे अपनी जान बचा के वो डॉक्टर के दिये पते पर जाने की सोचता है पर जाने से पहले खुद की पहचान को दफनाने की सोचता है ताकि कोई उसे पहचान ना पाए और उसकी माचो और निडर वाली पहचान वैसी की वैसी रहे दुखी मन से अपनी सक्सियत को दफना के और एक भासन दे के वो मामा लूना के घर पहुंच जाता है। पहले तो वो वहाँ अपने तरीके से जीने की कोशिश करता है पर उसे अपने आदर्श और उसूल त्यागने पड़ते हैं और ऐसी जिन्दगी जीने का आदी होना पड़ता है जिस जिन्दगी से उसे कभी नफरत थी। मामा लूना के घर पर अचानक से हमला कर देते हैं और पुस को ढूंडने लगते हैं पर पुस का हाल अब बेहाल हो चुका था और उसे कोई सामने होते हुए भी पहचान नहीं पाता। ये नाम सुनकर पहले तो पुस डर जाता है पर वो नो जिन्दगियां वापिस पाने की चाह उसे अब वापिस से उस नॉर्मल बिल्ले से पुस इन बूट्स बना देती है और वो चल पड़ता है नकसा चुराने के लिए अपने कुत्ते दोस्त को पीछे छोड़कर और पह लेकर आई है जैक होरनर उनको अपने कमरे में लेकर जाता है जहां उसे अपनी जादूई चीजों की बहुत ही बहतरीन कलेक्शन करके रखी होती है फिर जैक होरनर नक्षे को लेने ही वाला होता है कि सर्पेंट सिष्टरों से गुसा दिला देती है फिर जब जैक होरनर उ एक दूसरे को पहचान जाते हैं क्योंकि पुस पर हमला करने वाली बिली कोई और नहीं पुस की एक्स गल्फ्रेंड किटी सौफ्ट पो थी दोनों एक दूसरे से जगड़ा कर रहे होते हैं कि नकसा किशे मिलेगा तभी कमरे की चत तूटती है और उपर से गोल्डी लोक्स और तीन भालू और सबसे पीछे बिग जैक होर्नर फिर मस्त वाली लड़ाई होती है और सबसे बीच बचाओ और एक्शन करते हुए पुस और किटी एक साथ बच निकलते हैं उस कुत्ते के साथ तांगे पर पुस और किटी तांगे पर भी नक्षे के लिए लड़ाई कर होते हैं और होर्नर के गुंडे उनका पीछा करने लगते हैं तभी हमें एक जबरदस चेजिंग सीक्वेंस देखने को मिलता है पुस उन गुंडो को रोकने के लिए उस घोड़ा गाडी में रखे सोने के सिक्के और सामान को फैकने लगता है पर तभी पुस को वही खतरना पारे जादूई हतियारों को इकठा कर डाल लेता है एक जादूई बोक्स में और निकल पड़ता है पुस और किटी के पीछे उधर किटी और पुस को नक्षे की साहिता से पता चलता है कि उन्हें विसिंग स्टार काली जंगल में मिलेगा और ये नक्षा ही कलोता रास्ता है वहाँ पहुचने के लिए वो दोनों निकल पड़ते हैं विसिंग स्टार के पीछे और उन दोनों के बीच अभी भी नक्षे के लिए जगड़ा हो रहा होता है अब पुस और किटी के पीछे गोल्डी लोक्स और भालू और उनके पीछे जैक होरनर फाइनली वो तीनों जंगल में पहुंच जाते हैं और नक्षा देखकर पता चलता है कि नक्षा हर किसी को अलग लग रास्ता बताता है और कुटे को मिला रास्ता आसान था तो वो लोग उसी रास्ते पर आगे बढ़ते हैं उनके पीछे पीछे गोल्डी लोक्स और भालू भी होते हैं जिने बिग जैक होर्नर एक्स कैलिबर तलवार के एक वार से रास्ते से हटा देता है। फिर अपने जादू वाले हत्यारों से आगे का रास्ता बनाता है। उधर पुस किटी और डोग आगे बढ़ रहे होते हैं। पुस अपनी दाड़ी भी पीछे छोड़ देता है। वो अब एक दरिया को पार करके आगे बढ़ ही रहे होते हैं कि तब जैक होर्नर कुट्टे को कबजे में लेकर उन पर हमला करने के लिए तयार हो जाता है। तभी वहाँ गोल्डी लोक्स और तीन भालू भी पहुंच जाते हैं। वहाँ लड़ाई सुरू हो जाती है। उसको हर जग है वह भेडिया दिखता है। तब वहाँ वो कुट्टा पुस को नॉर्मल करता है। तब पुस उसे बताता है कि उसके पास एक आखरी जिंदगी बची है। इसलिए उसको डर लग रहा है। और वो वी सिंग स्टार की मदद से अपनी सारी जिंदगिया वापिस लेना चाहता है। कुट्टा कहता है कि उसे ये बात किटी को बता देनी चाहिए, वो समझेगी। पर पुस कहता है कि सेंटा कलोमा में उसने किटी को शादी का वादा कर वहां से भाग निकला था, किटी भी ये सब सुन रही होती है, पर वो अंजान बन कर उनके सामने आती है, और वो लोग फिर नक्षा ढूंडने निकल पड़ते हैं, उधर गोल्डी लोग सोरतीन भालू नक्षे के जरी एक घर तक पहुंसते हैं, जो उन्हें अपना घर जैसा लगता है, इनों भालू वहां मजा करने लगते हैं, पर गोल्डी उन्हे कहती है कि ये जादू है, या उनका इम्तिहान है, तभी उसे वहां एक फेरी टेल नाम की बुक मिलती है, जो उसे उसके बच पार्टनर बरने के लिए, फिर वो उस घर के पास पहुंझाते है, जहा नक्षा और गोल्डी लोक्स और भालू थे, वो नक्षा चुराने में कामियाब हो जाते हैं, वहां नक्षय के लिए मारा-मारी सुरू हो जाती है, नक्षा किटी के हाथ आते-आते ही माहोल बदल ज और किटी और पुस नक्षा तो लेके निकल जाते हैं पुर कुट्टे को नहीं बचा पाते फिर पुस नक्षे को अपने हाथ में लेकर कुट्टे को ढूंडने की कोशिश करता है तो वो कैद हो जाता है क्रिश्टल्स के अंदर फिर किटी कुट्टे को बचाने के लिए जात पुस के पुस के चक्कर में उसने सारे रिस्तों को खोड़ दिया पर अब और नहीं पुस अपने ही अवतारों को इग्नोर करके आगे बढ़ता है कि तब ही अंधेरी जगह से वो भेड़िया निकल कराता है अचानक से और पुस के पसीने छूड़ जाते है तब भेडिया कहता है मैंने तुम्हें हर बार वो घटिया मोते मरते देखा वो घटिया मोते जो जिन्दगी की बेज़ती करती है तुमने जिन्दगी की कभी इज़त नहीं की और अब तुम इस जिन्दगी जीने के लायक नहीं हो और त में लेने आया हूँ तब पुस कहता है कि मैं तो अभी जिन्दा हूँ मेरे पास मेरी आखरी जिन्दगी बाकी है तब भेडिया कहता है कि मुझे बिल्लियां बिल्कुल पसंद नहीं और वो नो जिन्दगियां वाला खेल तो बिल्कुल भी नहीं और तुमने तो तुम्हारी एक भी जिन्दगी के इजद नहीं की इसलिए मैं खूद आया हूँ तुम्हारी आखरी जिन्दगी तुम से लेने ये सुनकर पुस विसिंग स्टार की तरफ दोड लगा देता है और मौत उसके पीछे होती है किटी और डोग भी पुस को आवाज देते हैं पर वो डर के मारे रुकता नहीं और पहुंच जाता है विसिंग स्टार के सामने उधर गोल्डी लोक्स और तीन भालू भी ठक जाते हैं पुस को ढूंडते हैं बेबी भालू गोल्डी से पूशता है कि ऐसा क्या है जिसके लिए तुम्हें ये विसिंग स्टार चाहिए तब वो कहती है कि उसे असली फैमली के लिए एक विस चाहिए ये सुनकर तीनों भालू उदास हो जाते हैं पर तब मामा भालू से कहती है कि अगर तुम्हें वो चाहिए तो हम तुम्हें वो पाने में मदद करेंगे उधर पुस अपनी विश मांगने को तयार होता है कि तभी किटी डोक के साथ वहां पहुंच जाती है और पुस को सुनाने लगती है कि उसने फिर से धोका दे दिया वो हर बार यही कहता है वो कहती है कि तुम्हें पता है कि उसकी विश क्या थी वो पुस को मांगने आई थी यहाँ वो पुस जिस पर वो भरवसा कर सके और वो उसे इस सफर में मिल चुका था तो उसे किसी विश की जरूरत नहीं थी अगर वो उससे वैसे ही मांग लेता तो उसे नक्षा खुशी-खुशी दे देती उधर पुश कहता है कि उसकी आखरी जिंदगी बची है बिना नो जिंदगियों के पुश है ही क्या किटी कहती है कि तुम गलत हो और मैं तुम्हारे साथ कभी खुश नहीं रह सकती क्योंकि तुम्हें खुश से बहुत ज़्यादा प्यार है और ये कहकर वो नक्षा पुश को दे देती है तभी बिग जैक होर्नर और गोल्डी लोक्स की टीम भी वहां आ जाती है और फिर सुरू हो जाती है मस्त वाली लडाई सब के बीच कभी कोई किसी पर भारी तो कभी कोई किसी पर भारी और तभी गोल्डी लोक्स बेवी भालो को बचाने के लिए नक्षा छोड़ देती है फिर होर्नर के पास नक्षा आ जाता है और तभी किटी उसे मस्त वाली किक मारती है और वो अपने खुद के ही जादूई बैग में जाकर गिर जाता है फिर डोग वो नक्षा पुस तपहुचा देता है और कहता है कि मेरे पास तो सिरफ एक ही जिंदगी है तुम्हारे और किटी के साथ बिताए हुए वो पल मेरी जिंदगी को एक मकसद देते हैं और मुझे और जिंदगी की कोई जरूरत नहीं है पुस इन बातों को ध्यान से सुन ही रहा होता है कि फिर तभी वहीं पर वो भेंकर सीटी की आवाज दुबारा से सुनाई देती है और शाक्षात मौत होती है पुस के सामने मौत एक ही बार में पुस और खुद को एक आके घेरे में ले लेती है तब मौत अपने परचंड रूप में आकर कहती है कि सिकार पकड़ा-पकड़ी करने में माजा आया पर अब काम को अंजाम तक पहुचाने का शमय आ गया है तुम इस बार फिर बुस दिली की तरह पीट करता है और अपनी जिन्दगी के अच्छे मूमेंट्स याद करने की कोशिश करता है और फिर होता है चमतकार और पुस बन जाता है वापिस से पुस इन बुट्स वो बिलकुल निडर बहादूर और मौत का सामना करने को तयार पुस इन बुट्स क्योंकि पुस ये जिन्द पुस अब नहीं डरने वाला था वो अपने माचो अंदाद से दोनों ही चीजों को वापिस ले लेता है और अपने हुनर से मोत पर भारी पड़ने लगता है पुस का जुता और मोत का मूँ और अब पुस का ये रूप देखकर मोत भी हैरान थी और इस बार वो पुस की जिन् बुट्स को मारने आया था जिसे लगता था कि वो कभी नहीं मर सकता पर तुम ही ने उसे मार डाला है जाजी ले अपनी जिन्दगी पुसिन बुट्स अपनी आखरी जिन्दगी ये कहकर मोत वहां से निकल जाती है पर रुको इतनी आसानी से हैपी एंडिंग कहा होती है क् पर डुग उसे अपना क्यूट सा फेस दिखा कर उसका ध्यान बटकाने की कोसिस करता है और वो ध्यान बटकाने में सफल हो भी जाता है क्योंकि जैक होरनर का ध्यान बटकते ही पुस किटी और गोल्डी लोक्स की टीम मिलकर उस पर हमला कर देते हैं और नक्से को छीन कर उ उस फीनिक्स और उस बग के पास होता है जो उसकी आली करतूते पूरे रस्ते भर देखते आए थे और वो उसे जला देते हैं और यहीं होता है बिग जैक होर्नर का अंत वो उस विशिंग स्टार के अंदर समा जाता है और दोनों टीम अंत में खुश होते हुए अपने अपन झाली करते हैं झाल झाल